Hello Sagittarius, welcome back to your channel Divine Bubble. तो कैसे हैं आप saggitarius? तो ये होने वाली है आपके लिए July 2021 की रीडिंग फॉर आपका love, करियर, फाइनेंसेस। जो भी मेरे को मैसेजेस आएंगे saggitarius वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जनरल है, स्पेसिफिक एरिया में टारगेट नहीं करूँगी। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थीम है उसको हम बाहर निकलने देंगे, तो कोई थीम फोर्स नहीं करी जाएगी यहाँ पे। तो saggitarius हम रिक्वेस्ट करते हैं डिवाइन एंजल्स हैं। ओके, फर्स्ट कार्ड आ भी क्या, ये उछल के आया, हम इसे लेंगे, विच इज़ डेथ कार्ड। तो कोई ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है यहाँ पे। लेट्स सी मोर कार्ड्स आपके लिए। saggitarius की लाइफ में क्या चल रहा है, which is the most important message. ये second card. Okay, emotions Sagittarius. Okay, अभी यही कार्ड इसी सेम पोजीशन में हमें मिला था एरीज के लिए, और नीचे है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। तो फाइनेंसेस को लेके कुछ immediate message that I get is कि कुछ फाइनेंसेस को लेके पंगा लोचा ले रहे हो क्या? <laughs> हाँ, यहाँ पे कोई एंडिंग हो रही है, करियर की एंडिंग हो सकती है, एचआर रोल में हो सकते हो, या फिर आपकी एचआर से कोई बातचीत नहीं बनी, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई क्योंकि इनके साथ रिलेशन ख़राब होते हुए दिख रहे हैं, या फिर ये आपके बॉस भी हो सकते हैं जो थोड़े इमोशनली मैनिपुलेटिव हो सकते हैं एट थिंग्स, काफ़ी स्मार्ट हैं इमोशनली, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपको कैसे डायरेक्शन में मोड़ देंगे। इस टाइप के आपके बॉस हो सकते हैं अगर ये करियर सेटिंग की बात हो रही है। फाइनेंसेस में देखें तो आपको ये इंसान जाते हुए देख रहा है। इनफैक्ट इन्होंने आपको इस रास्ते पे चलाया है, क्विट करने के रास्ते पे। ये कोई आपसे मैच्योर इंसान है, मतलब forty, forty five plus age group का ये कोई इंसान है। इसका ज़ोडिएक हो सकता है पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो नहीं, हाँ पाइसिस के मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, गट फीलिंग से बता रही हूँ। स्कॉर्पियो भी काफ़ी डोमिनेंट है because we have the death card. इन्होंने चाहा कि आपकी लाइफ में कोई एंडिंग आए। Okay, this seems like a plotted message, plotted thing that is going against you Sagittarius, but ऐसा यहाँ पे दिख रहा है। आपको इमोशनल करके निकाल दिया। उनके दिमाग के पीछे था कि कुछ एंडिंग है जो आपकी लाइफ में लानी है, जो आपको पता भी ना चले। ऐसा कुछ आया आपकी लाइफ में और आपका फाइनेंशियल लॉस हुआ एंड आप वेटिंग मोड में भी चले जाओगे for your finances. Hard work काफ़ी किया है लेकिन लॉस आपको होने वाला है। थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन लेंगे यहाँ पे कि ऑन ये एंडिंग क्या थी, ये जो फोर्स्ड एंडिंग यहाँ पे आई है इसके साथ। Okay, let's see what is this ending about for you Sagittarius.
And we have break. Hmm, break आप खुद भी लेना चाहते थे क्या break? This is another possibility. Four of cups, four four यानी कि रुकना, रुकने, फोर से हो गया एट। साइकिल के एक एंड होने की, हो सकता है कि किसी करियर में ऑलरेडी थे तो उससे ब्रेक लेना चाह रहे थे, वहाँ से क्विट करके एक नई जगह जा रहे हो। चाहते थे, खुद का भी डिसीजन हो सकता है, मैनिपुलेशन के भी चांसेस हैं, ठीक है। वो मुझे फर्स्ट मैसेज आया, that will be for a small percentage of you, लेकिन ज़्यादातर लोग खुद ही इस ब्रेक को चाहते थे क्योंकि हमारे पास है four of swords which denotes कि आप काफ़ी थका हुआ महसूस कर रहे थे और चीज़ों को थोड़ा सा रोकना चाह रहे थे। जो ऑप्शंस आपको लाइफ में आ रहे थे वो आपको खुश महसूस नहीं करा रहे थे क्योंकि आपको चीज़ें सामने रखी हुई थी। यू हैव वर्कड इनफ कि आपको चीज़ें ऑफर हो, सक्सेस मिले, वो आपको मिल रही थी, लेकिन आपके सपनों में कोई ऐसी चीज़ है और भी बड़ी Sagittarius विच यू वांट. मैं तो ये कहूँगी क्योंकि यहाँ पे देखो क्लाउड में से ये कप आपको ऑफर किया जा रहा है, ये क्लाउड रिप्रेजेंट करता है डिवाइन को, उसमें से ये चीज़ आपको दी जा रही है, लेकिन आप कहाँ देख रहे हो? आप नीचे की तरफ फेस करके देख रहे हो, इन कप्स की तरफ जो आपके सामने रखे हैं और आपको नहीं पसंद, ये आप नहीं देख रहे हो, which is coming towards you. नीचे देखो वर्ल्ड कार्ड भी है, तो कोई एक साइकिल ख़त्म हो रही है और आपको रिवॉर्ड भी मिल रहा है, लेकिन आप फंसे हो अपने पुराने ख्यालों में, पुराने फेलियर्स के ख्यालों में या सोच में, which is keeping you back. अभी थोड़ा रोका हुआ है आपको इस चीज़ ने, इससे बाहर निकलना चाह रहे हो। या एक ही रिलेशनशिप भी हो सकती है, आ, आपकी एक रिलेशनशिप में ब्रेक आया, कुछ बातें हुई ऐसी कि रिलेशन में ब्रेक आया, इमोशनल कनेक्ट भी आप लोग का ख़त्म हो गया। अब उस इंसान के साथ जिसके साथ आप थे, इमोशनल जो इंटरेस्ट है ना वही ख़त्म हो गया, रिस्पेक्ट ही ख़त्म हो गई है मन में से। ये आपके पार्टनर वाटर साइन हो सकते हैं, वही Scorpio, Cancer and Scorpio, Cancer and Pisces. ज़्यादा स्कोप है कैंसर का, ओके, कैंसर का लीस्ट स्कोप मैं कहना चाहती थी, बट कैंसर का कह रही हूँ तो दैट मीन समथिंग। बहुत सारे लोगों के लिए ये इनके पार्टनर की एनर्जी कैंसर की हो सकती है, इनके बॉस भी कैंसर हो सकते हैं और चाहते नहीं थे कि ये आपको प्रोग्रेस करते देखना, आप वो एनवायरनमेंट ही छोड़ना चाह रहे थे, एनवायरनमेंट ही चेंज करना चाहते हो अपना Sagittarius इस पॉइंट ऑफ टाइम में, एंडिंग चाहते हो चीज़ों की, फ्रेशनेस चाहते हो। So this is the thing here. Let's see कि अगर कुछ रोमांटिक कनेक्शन है इसका, love एंड रोमांस एंजल से देखते हैं कि क्या कुछ थोड़ा सा कुछ रोमांटिक हैं भी आपकी नहीं इस महीने में। <laughs> काफ़ी डीप थॉट में है Sagittarius for this month. And we have the card attraction. Same Aries के जैसे कार्ड्स आ रहे हैं, शफल आपके सामने ही कर रही हूँ मैं तब भी। तो अट्रैक्शन है यहाँ पे, किसी की तरफ अट्रैक्शन हो सकता है, फ्लिंग टाइप का है, कोई सीरियस love नहीं है। ओके, उन जिसके साथ अट्रैक्शन है वो आपसे काफ़ी डिफरेंट हो सकते हैं, तो उनके बारे में आप सीरियस तो बिल्कुल भी नहीं हैं। It is just like that for now, ठीक है, love एंड रोमांस में तो most people. And let's see ये एंजल ओरेकल क्या कहता है आपको। इंटरेस्टेड तो हैं आप रिलेशनशिप्स में, but not at this point. And we have perfect timing, तो perfect timing for starting something new. Ending तो हो रही है यहाँ पे, थोड़ा सा दुख भी हो रहा है पीछे छोड़ते हुए, दुख काफ़ी है क्योंकि ऐसे डल टाइप की एनर्जी है, डल एंड ग्लूमी कलर्स हैं, ग्रे ग्रे डार्क ब्लू, रात का रंग, तो उसे ग्लूमी चीज़ें हैं यहाँ पे। आपको चेंज करने की ज़रूरत है, खुले आसमान के नीचे जाने की ज़रूरत है। स्विमिंग पसंद है, स्विमिंग करने जाओ, जैसे ऐसे ही मन में आया मुझे स्विमिंग पसंद है इसलिए तो मुझे सजेस्ट करने का मन करा। <laughs> मतलब कुछ एक्टिविटी करो, ये आपके लिए परफेक्ट टाइम है to indulge in some hobbies, ताकि अपना मूड को फ्रेश कर सको। That will be good for you. Pause देना बहुत ज़रूरी है। जो ये पॉज आप चाहते हो ना अभी इस टाइम में, July के महीने में, ये पॉज आप लो for yourself, it will be good for you. July के बाद दोबारा से पूरी एनर्जी के साथ महीना शुरू करना, दोबारा से काम करना, एक फ्रेश फुल एनर्जी के साथ दोबारा दुनिया में जाके अपना नाम ऊपर करना। थोड़ा सा तो रेस्ट चाहिए ही होता है सबको, इसके साथ आप भी एग्री करेंगे, मैं भी एग्री करती हूँ। एंड, uh, ये एक जनरल रीडिंग थी <laughs> जैसा मैं कहती रहती हूँ। पर्सनल रीडिंग के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। एंड अगर रीडिंग पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, वो मुझे बहुत, uh, इंकरेजमेंट देता है कि मैं हर महीने आप सबके लिए वीडियोस बनाती रहूँ, अपने स्केड्यूल में से टाइम निकालूँ और बनाती रहूँ, uh, ऐसा। एंड देन मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट मंथ। कमेंट्स में डेफिनेटली बताना कैसा रहा। बाय।